सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो विक्रांट चैनल को और बेल आइकन बजाईए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो टेक्नो विक्रांट में आप सभी का स्वागत है सो फैनली ओपो वालों ने अपने ओपो रेनो एट 5G के अंदर कलरोस 14 बेस्ट डान अंडराइट 14 का न्यू स्टेबल अपडेट रोलिंग आउट करना स्टार्ट कर दिया है और इस अपडेट को मैंने अपने डिवाइस के उपडेट करके इसका जो टेस्टिंग है पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया है और इस वीडियो में मैं इस अपडेट का कंप्लीट डीटेल बताने वाला हूँ दोस्तो जिसमें आपको कौन-कौन से new features देखने को मिलता है कौन से bucks fix हुए है साथ ही इसका battery performance की step से देखने को मिलता है इसका game performance की step से देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं one by one सारे कुछ बताने वाला हूँ दोस्तो तो इसके लिए वीडियो में last तक बने रहिएगा अफिसियल वर्जन देखने को मिलता है और OPPO Reno 8 5G का model number CPH 2359 देखने को मिलता है बात की जाई सब्डेट के basic information की तो यहाँ पर आपको 14.0.0.501 का new update देखने को मिलता है और इस update का जो size है 1.28 GB का है और यह आपको colorways 14 के साथ अफिसियल वर्जन देखने को मिल जाता है बात की जाई सब्डेट के बाद इसके android security पेच की तो यहाँ पर आपको android 14 के update के साथ 5th March 2024 का latest enhanced android system security देखने को मिलता है इस update के साथ इसके अलावा बात की जाई अगले change की तो system के अंदर यहाँ पर system में जो भी छोटे मोटे non issue थे bucks वगरे देखने को मिलता था उसको यहाँ पर fix करके पूरे की पूरे system stability और उसके system performance को optimize and improve किया है जिससे कि आपको और भी बेटर experience के साथ system performance देखने को मिलता है साथ दोस्तों यहाँ पर जो dynamic computing engine है उसको और भी improve और stable कर दिया है जिससे कि जो apps opening, closing, speed, battery life, animation आपको और भी बेटर experience के साथ देखने को मिलता है इसके लाव बात की जागले बग fixes की तो यहाँ पर दोस्तों apps crashing issue को यहाँ पर fix कर दिया है पहले दोस्तों कुछ-कुछ apps जो है काफी ज़्यादा crashing issue देखने को मिलता था उस apps को open करते ही exit हो जाता था, use ही नहीं कर पाते थे तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है पात की जागले चेंज की तो camera के अंदर अगर दोस्तों आप camera से photo video अगर लेते है तो उस time पर proper way में touch को response नहीं करता था बीच-बीच में lagging issue और anti-sec issue देखने को मिलता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके camera के stability को improve कर दिया है जिससे की अब आप photo अगर लेते है वीडियो recording करते है या फिर किसी भी function में move करते है तो आपको proper way में working देखने को मिलता है इसके अलाव बात कीज़े अगले बक fixes की तो camera के अंदर ही यहाँ पर दोस्तों अगर आप watermark features को arm करके रखते है तो उस time पर अगर आप video recording करना चाते है time lapse mode में तो वो आप नहीं कर पाते थे watermark features arm होने के बाद तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे की अब आप watermark features arm रहने के बाद भी time lapse mode में आप video recording कर सकते है तो इस problem को यहाँ पर fix कर दिया है इसके अलाव बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो apps opening closing के टाइम पर यहाँ पर दोस्तो अगर आप किसी apps को open करते थे और उसके बाद उसको close करते है तो उस time पर lagging इसू देखने को मिलता था properly work नहीं कर पाता था साथ ही दोस्तो जब apps close करते थे तो उस time पर जो apps का icon है वो disappear हो जाता था so नहीं होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अभी दोस्तो आपको इस भी apps open करते हैं close करते हैं तो आपको proper way में working देखने को मिलता है कोई भी लेगिंग इसू देखने को नहीं मिलता है साथ ही दोस्तो जो apps disappear हो जाता था close करने के बाद उसको भी यहाँ पर fix करके better कर दिया है तो अब आपको better apps opening closing और apps का icon proper way में so होता है इसके अलाव बात की जा अगले बक fix की तो apps के अंदर ही यहाँ पर दोस्तो अगर आप photo apps या gallery apps को यूज करते है तो उस टेम पर photo apps में photo जो है proper way में display नहीं होता था कुछ-कुछ situation में blank देखने को मिलता था तो उस problem को भी इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप photo apps, gallery apps यूज करते है तो आपको proper way में photo, image वगरा, video अगरा जो होता है पहले यह कुछ-कुछ situation में blank देखने को मिल जाता था तो उसको भी यहाँ पर fix करके better कर दिया है इसके अलाव बात की जाए अगले change की तो यहाँ पर दोस्तो अगर आप camera से photo अगरा लेते हैं या फिर normal photo अगरा photo apps में store रहता है उसमें आप edit features को use करके erase tool वगरा को use करना चाहते हैं तो आप erase tool को यहाँ पर use ही नहीं कर पाते थे I mean कि erase tool जो है open ही नहीं हो पाता था तो उस problem को भी इस update के साथ fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप camera से photo लेकर editing करे या फिर photo apps से कोई सभी image वगरा edit करते हैं और erase tool वगरा use करते हैं तो आपको proper experience के साथ better response के साथ यहाँ पर erase tool यूज करने को मिलता है इसके लाव बात की जाए अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर नीचे के side additional setting के अंदर screen recording के अंदर indicator location का नहीं था लेकिन इस update के बाद इसको add कर दिया है अभी दोस्तों आप screen recording करते हैं तो आपको दो option देखने को मिलेगा status bar को अगर select करते हैं और screen recording करते हैं तो आपको dynamic dot या फिर fluid cloud की रूप में यहाँ पर status bar में आपको ये dynamic dot दिखाएगा screen recording का और अगर आप floating window यूज करते हैं तो आपको old वाला कुछ इस type से floating window की रूप में छोटा सा आपको screen recording का option देखने को मिलेगा तो यहाँ पर आपको indicator location का status bar और floating window का option देखने को मिल जाता है इसके अलाव बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो apps के अंदर यहाँ पर दोस्तो अगर आप weather apps यूज करते हैं तो उसमें जो weather का information है तो वो properly कुछ कुछ situation में so नहीं होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके apps को improve कर दिया है जिससे कि अब आपको better weather apps का detail information देखने को वो आपको मिलता है दोस्तो नेटवर्क के अंदर यहाँ पर दोस्तो mobile network connection के stability और performance को improve किया है जिससे कि जो mobile network कुछ कुछ situation में up down होता था proper way में call वगरा connect नहीं होता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है अब आपको better और stable network के साथ better mobile network connection देखने को मिलता है इसके लाओ बात किज़े अगले change की तो communication के अंदर यहाँ पर दोस्तो अगर आप call वगरा करते हैं और conference call करते हैं तो उस time पर properly conference call work नहीं करता था call end हो जाता था तो उस problem को इस update के साथ fix करके better कर दिया है अभी दोस्तो अगर आप call करते हैं conference call यूज करते हैं तो आपको properly working देखने को मिलता है अब proper way में conference call यूज कर सकते हैं इसके लाओ बात किज़े अगले bug fixes की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तो communication के अंदर ही अगर दोस्तो आप call करते हैं तो अगर आप call forwarding features को यूज करते हैं तो वो proper way में work नहीं करता था तो उस problem को भी यहाँ पर fix करके better कर दिया है अभी दोस्तो आप call forwarding को अगर करते हैं तो आपको properly use करने को मिलता है साथ ही properly working देखने को मिलता है इसके लाओ बात किज़े अगले change या missing features की वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर, niche side special features के अंदर smart sidebar में यहाँ पर दोस्तो किसी-किसी user का smart sidebar जो है कुछ-कुछ situation में stop देखने को मिलता था, proper way में work नहीं करता था, तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है जिससे कि अब आप smart sidebar proper way में use कर सकते हैं साथ दोस्तो smart sidebar के अंदर ही आपको smart function करके option देखने को मिलता था, जिसे आप on करते थे, तो आप YouTube से वीडियो अगरा देखते थे, तो यहाँ पर आपको background streaming का features देखने को मिलता था, जिससे कि आप YouTube से वीडियो अगरा आप background में stream कर सकते थे, तो उसको यहाँ पर permanently remove कर दिया है अब दोस्तों आपको background streaming का कोई भी features देखने को नहीं मिलेगा, इसे company वालों ने ही permanently remove कर दिया है इसके अलब बात किज़े अगले change की तो connection के अंदर, यहाँ पर Wi-Fi connection के stability को improve और fix किया है पहले दोस्तों कुछ-कुछ situation में Wi-Fi connection जो है proper way में work नहीं करता था I mean कि अगर आप device connect करते थे तो वो कुछ-कुछ time पर disconnect हो जाता था, साथ ही proper way में connect नहीं हो पाता था तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिया है, जिससे कि अब आपको better Wi-Fi connection और stable Wi-Fi connection देखने को मिलता है एंड़ गे इस बात की जाए इस update के बाद इसके battery performance की तो यहाँ पर दोस्तों इसका जो battery performance है, वो पहले से काफी better और stable देखने को मिल रहा है दोस्तों, काफी अच्छा battery backup देखने को मिल रहा है पहले दोस्तों, अलफा और जन बीटा अपडेट में काफी ज्यादा battery draining, over eating का problem फेस होता था, तो उस problem को यहाँ पर fix करके better कर दिये है जिससे कि अब आपको better battery backup, battery usage देखने को मिलता है, साथी दोस्तों जो over eating का problem था, वो भी यहाँ पर काफी हद तक solve हो चुका है लेकिन अभी भी थोड़ा-थोड़ा over eating और battery draining को problem फेस हो रहा है, लेकिन अलफा अपडेट और बीटा अपडेट से काफी better performance देखने को मिलता है साथी दोस्तों, अगर आप charging करते हैं, तो इसका जो charging speed है वो भी आपको सही देखने को मिलता है अगर इस बात की जाई, सबडेट के बाद इसके game performance की तो यहाँ पर दोस्तों, इसका जो game performance है, वो आपको काफी smooth और stable देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों, अगर आप heavy use करते हैं, ज्यादा time तक game अगरा खेलते हैं, तो आपको कुछ-कुछ time पर lagging इसू और बीज-बीज में आपको frame drop इसू अगरा देखने को मिल जाता है, लेकिन दोस्तों, अगर आप normal condition में game खेलते हैं, game play करते हैं, तो आपको काफी smooth और stable gameplay देखने को मिलता है, साथ ही दोस्तों, अगर आप काफी ज्यादा time तक game खेलते हैं, तो उस time पर आपको overeating और थोड़ा fast battery draining का problem फेज करना पड़ता है, अब दोस्तों, बात की जाए OPPO के system application अपडेट की, तो उसके लिए दोस्तों, मैंने वीडियो के description में अपने telegram channel का link जो है add कर दिया है, यहाँ पर आप आकर अपने system application को update कर सकते हैं, यहाँ पर आपको color OS 13 and color OS 14 का काफी सारे system application update मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तों color OS 14 का system application update करेंगे, तो carefully install कीजेगा, हो सकता है आपको apps increasing issue अगर देखने को मिल जाए, तो आप अपने risk में carefully install कीजेगा तो यह रहा दोस्तों इस update का full review दोस्तों यह update आपको मिला है की नहीं मिला है, आप मुझे comment करके जरूर बताईएगा, तो इतना ही तो दोस्तों इस video में, video पसंद आया होगा तो like, share, subscribe करना ना भूले, मिलते हैं हम next video में, तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तों